Hi everyone, आज का वीडियो बहुत ही अलग होने वाला है क्योंकि जो मैंने अभी youtube पे देखा है वो बहुत ही डिफरेंट है एंड मुझे उसके बारे में थोड़ी बहुत नॉलेज है, इसलिए मैं आपके साथ share करना चाह रही हूँ वो नॉलेज। एंड जो मैंने देखा है वो है सागर तिवारी की वीडियो। एक्चुअली मैंने आज ही देखी है एंड I think उसको 2 दिन हो गए हैं आए हुए वीडियो को, लेकिन मैं आज देख रही हूँ। सो मैं वीडियो बना रही हूँ एंड इन्फॉर्मेशन जो भी नॉलेज है मुझे, मैं वो आपके साथ share करूँगी। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, जो सागर तिवारी का जो टाइटल है वो साफ लिखा हुआ है कि डिमोनिक पोजेशन और साइकोलॉजिकल इश्यू क्वेश्चन मार्क। तो मैं साफ बताना चाहती हूँ कि डिमोनिक पोजेशन वो नहीं हो सकता, क्योंकि पूरी वीडियो मैंने देखी है बिना फॉरवर्ड किए हुए, तो उसमें साफ पता लग रहा है कि जितनी भी कॉन्वर्जेशन हुई है बच्ची के बीच में और सागर तिवारी के बीच में, या फिर उसके मम्मी पापा के बीच में और सागर तिवारी के बीच में, उन्होंने कहीं पे भी ये इंडिकेट नहीं किया है कि बच्ची को या तो कुछ दिक्कतें आ रही हैं या मेमोरी लॉस हो रही है या कुछ ऐसा हो रहा है कि वो बता नहीं पाती है या बहुत ही हाइपरली एक्टिव रहती है या कुछ ऐसी हरकतें करती है जो कंट्रोलेबल नहीं है। और मैं बता दूं कि डिमोनिक पोजेशन वो होता है, if you go and Google कि what is demonic possession, वहाँ पे भी आपको क्लियरली मेंशन लिखा होगा वहाँ पे कि डिमोनिक पोजेशन तब होता है, उसके सिम्टम्स ये होते हैं कि जब आपने देखा होगा कि लोगों पे जब बहुत सुना होगा, बहुत ही कॉमन लैंग्वेज है ये कि उसके अंदर आत्मा आ गई है किसी की, and they behave very madly, crazily, बहुत मैड बिहेव करते हैं, ऐसे ऐसे अजीब सा बिहेव करते हैं और उनको मेमोरी लॉस होने लग जाता है। आफ्टर बिहेविंग वेरी मैडली उनको याद भी नहीं रहता कि वो कैसे बिहेव करते हैं, उनको थोड़ी थोड़ी चीज़ें भूलनी शुरू हो जाती हैं और उनको ये सारी चीज़ें पता होता है उनके साथ क्या हो रहा है, लेकिन पर वो किसी को बता नहीं पाते क्योंकि they are highly possessed by somebody, by negative energy. And भूत वगैरह तो होते नहीं है, it's all about energies. So I think कि उस वीडियो में कुछ भी पोजेशन नहीं था बच्ची के ऊपर। एंड जो उन्होंने सेकंड चीज़ लिखी साइकोलॉजिकल इश्यूज, साइकोलॉजिकल इश्यूज भी वैसे तो बहुत डिफरेंट होता है साइकोलॉजिकल इश्यूज डेमोनिक पोजेशन से, बट अगर देखा जाए तो साइकोलॉजिकल इश्यूज में भी बहुत धीरे धीरे स्टेप्स होते हैं मेमोरी लॉस की तरफ।
बहुत रैपिडली नहीं होता, बहुत ही जल्दी चीज़ें नहीं होती हैं, बहुत धीरे धीरे चीज़ें होती हैं साइकोलॉजिकल इश्यूज़ में। साइकोलॉजिकल इश्यूज़ में डिप्रेशन इंक्लूड होता है, सब कुछ इंक्लूड होता है, लेकिन वीडियो देखोगे तो वीडियो में कहीं पे भी बच्ची ने ये नहीं बोला कि, मतलब कहीं पे भी दिखा भी नहीं है या उसके मम्मी पापा ने भी नहीं बोला है कि वो डिप्रेशन में रहती है। They just said कि हाँ, उन्होंने देखा है उसके बाल कटते हुए एंड उन्होंने ये देखा है कि जैसे ही बच्ची के साथ कुछ होता है तो वो तुरंत आके हमें बता देती है।
आपने कैसे देखा बच्ची के बाल कटते हुए?
बाल कटते हैं।
मतलब कैसे, जैसे बच्ची बैठी है और बाल गिर रहे हैं, आपने खुद देखा अपनी आंखों से कटते हुए देखा?
हाँ हाँ, आंखों से देखा कटते हुए। हाँ, सामने बैठी ऐसे हमारी तरफ सिर करे तो पीछे से कट रहे, बाल गिर रहे।
कैसे कटते हुए? कोई चीज काट रही है? हाँ, और बाल गिर रहे हैं नीचे।
तो इससे क्लियरली मेंशन होता है कि उसको डेमोनिक पोजेशन नहीं है, वो बच्ची पोजेस्ड नहीं है एंड उसको साइकोलॉजिकल इश्यूज भी नहीं है। एंड अगर साइकोलॉजिकल इश्यूज नहीं है, एंड मैं इसलिए ये बोल रही हूँ कि उसको कुछ भी नहीं है क्योंकि she is coming to her parents and clearly telling them कि मेरे साथ ये हो रहा है, एंड अकॉर्डिंग टू देम कोई डॉक्टर उसे ठीक नहीं कर सकता। That's why they didn't went to any doctor to get checkup and all. I think उनको जाना चाहिए। एंड मैं ये वीडियो इसलिए बना रही हूँ क्योंकि सागर तिवारी ने अपने एंड में वीडियो में बोला है कि वो सेटिस्फाइड नहीं है इस इन्वेस्टिगेशन की जो भी उन्होंने किया है, तो वो चाह रहे हैं कि कोई ना कोई साइकेट्रिस्ट या कुछ ऐसा डॉक्टर जो उनकी हेल्प कर सके, और वो comment सेक्शन में चाह रहे हैं कि वो इस इन्वेस्टिगेशन को आगे बढ़ाएं अगर लोग उन्हें कमेंट्स में बताएंगे तो, और लोग चाहते हैं तो। मैं चाहती हूँ कि ये हो, इसलिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ। मुझे इसका सॉल्यूशन नहीं पता, लेकिन मैं चाहती हूँ कि उस बच्चे के साथ सही हो और वो अपना जो चाइल्डहुड है वो बहुत अच्छे से बिताए। एंड बस मेरी यही है कि जो उन्होंने अपना टाइटल दिया है उसके हिसाब से उन्होंने वीडियो में ऐसा कुछ नहीं था, कुछ और था, तो टाइटल भी कुछ और होना चाहिए था ताकि लोगों को थोड़ा कंफ्यूजन ना हो। जितनी भी वीडियोस में सागर तिवारी ने इन्वेस्टिगेशन किया है, पूछताछ करी है, माँ बाप से पूछताछ करी है एंड बच्ची से करी है, बच्ची ने क्लियरली सारी चीज़ें बताई हैं कि एक नेगेटिव सा कुछ दिखता है, black black and like we humans walk, तो हमारी साइड में परछाई चलती है हमारे पीछे, एंड सिमिलरली उसकी भी जो भी एनर्जी वो देखती है उनकी भी चलती है। एंड वही सेम चीज़ वो अपने माँ बाप को भी बताती है एंड वही सेम चीज़ उसने सागर को भी बताई है। तो मुझे ऐसा लगता है कि उसको क्लियरली सब कुछ पता है, अभी पता है या धीरे धीरे वो चीज़ें वो भूलना शुरू हो जाएगी, कुछ भी हो सकता है।
सागर ने EMF metre से लेके भी गए थे वहाँ पे एंड उन्होंने ट्राई किया था कम्युनिकेट करने का, लेकिन वो कर नहीं पाए, या वो कर रहे थे तो जो वहाँ पे जो भी एनर्जी थी जो बच्ची को परेशान करती है वो तब नहीं आई।
हमें रिया ने बता दिया है, और अगर ऐसा है तो आप आओ यहाँ पे, इस मीटर के पास आओ, 2 या 3 बत्तियां जला के दिखाइए। अगर ऐसा कोई है यहाँ पे आसपास, वो परछाई, वो spirit कोई भी, या कोई एनर्जी, ऐसी कोई भी चीज़ है तो इस बच्ची के पास आइए और कम से कम ये बताइए कि आप इसके पास भटकते रहते हो, आते रहते हो और इसे परेशान करते हो।
एंड वहाँ पे क्लियरली दिख रहा था कि कोई ब्लिंक नहीं हुआ है, कुछ नहीं हुआ है। तो मुझे ऐसा लगता है कि कभी कभी मे भी उसको साइकोलॉजिकल इश्यूज हों एंड वो देख रही हो कि कुछ ऐसा हो रहा है and she is making everybody कि ऐसा कुछ हो रहा है पर ऐसा कुछ हो नहीं रहा है। तो अगर EMF metre पे नहीं पकड़ा गया तो मेरे को लग रहा था, डाउट हो रहा था कि ऐसा कुछ नहीं है। पर then उसके जब मम्मी पापा ने बोला कि हमें बाल कटते हुए दिखते हैं and she had scratches on her head, blood आया हुआ था बहुत ही एक्सट्रीम लेवल पे, बहुत ही मतलब बहुत ही अच्छा नहीं लग रहा था देख के। तो मुझे लगा कि सच भी हो सकता है या झूठ भी हो सकता है। आप लोग comment सेक्शन में बताओ कि ये कितना सच हो सकता है, कितना झूठ। एंड डेमोनिक पोजेस थी बच्ची या नहीं थी, या उसको इश्यूज थे या नहीं थे। एंड मुझे ये लगता है कि अगर बच्ची को कुछ हो भी रहा है एंड उसको कुछ दिख रहा है तो वो EMF metre पे क्यों नहीं आया? Because EMF metre एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है, पैरानॉर्मल एक्टिविस्ट जितने भी होते हैं वो सब उन पे, उस इंस्ट्रूमेंट पे इतना भरोसा करते हैं कि उनको चीज़ें सामने आने लगती हैं। india के बहुत बड़े पैरानॉर्मल एक्टिविस्ट थे गौरव तिवारी, उन्होंने भी यही किया था। तो लेकिन तब एनर्जी जब सागर तिवारी ने करा उनके साथ, बच्चे के साथ बैठ के, तब कोई एनर्जी नहीं आई। एंड अब मुझे ये भी डाउट होने लगा है कि शायद जो EMF metre है वो भी शायद गलत हो सकते हैं, क्योंकि अगर आप एक एक्सप्लोरिंग india की वीडियो देखें तो उन्होंने दिखाया कि जो EMF metre है वो अगर आप टैप करो उस पर तो वो ब्लिंक होती है।
रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है और ये देखो अब आया ना, जब इसके बटन के साथ छेड़छाड़ करूंगा ना मैं कुछ, ये देखो जैसे मैंने यूं पकड़ रखा था अभी, हल्का सा मेरा इस पे बटन पे हाथ लग जाता था ना तो वो लाइट ब्लिंक हो जाती थी।
एंड मे बी हो सकता है कि वो भी ख़राब हो, हमें कुछ नहीं पता है। तो प्लीज़ मुझे comment सेक्शन में बताओ कि आपको क्या लगता है, ताकि उस बच्ची की हेल्प हो सके, वो बच सके, एंड जो भी उसके साथ अगर सच में हो रहा है तो वो बस ठीक हो जाए, उसको कोई नुकसान ना हो। उसको जैसे वो बता रही थी कि उसको थप्पड़ पड़ते हैं या उसको धक्का दे दिया जाता है जब वो टेरेस पे होती है, which is very wrong. And जल्दी से बस वो ठीक हो जाए, इसलिए comment सेक्शन में बताओ कि क्या सॉल्यूशन हो सकता है, या किसी को रिकमेंड करो कि कोई हेल्प करने के लिए अगर आगे आ सकता है या किसी को पता है कि उसकी कोई हेल्प कर सकता है, तो प्लीज़ comment सेक्शन में बताओ। सागर तिवारी के comment सेक्शन में वीडियो के नीचे डाल दो कि कोई तो हेल्प कर सकता है। तो मैं बस यही चाहती हूँ कि वो बच्ची ठीक हो जाए। एक और थोड़ी टॉपिक से हटके मैं अनाउंस कर रही हूँ कि प्लीज़ मेरे ब्रदर का न्यू channel है, व्लॉगिंग channel है, so I want you guys to go and follow him. Link मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। उसने अभी नया channel शुरू किया है and he needs your support. And अगर आप मुझे पसंद करते हैं तो I am sure आप मेरे भाई को भी उतना ही पसंद करेंगे। और अगर आपको जानना है कि मैं इतनी लेट वीडियोस या 3-4 दिन बाद वीडियोस क्यों डालती हूँ, तो उसकी व्लॉगिंग पे देख लिया करो कि मैं पूरा दिन क्या करती हूँ। जनरली उसमें पता लग जाएगा आपको कि मेरी 3-4 दिन बाद क्यों आती है, रेगुलर क्यों नहीं आती है या हफ्ते बाद क्यों आती है, तो आपको पता लग जाएगा कि क्या कर रही होती हूँ मैं घर पे बैठ के। एंड वैसे channel का नाम है the Raghav Bagga, तो प्लीज़ जाके आप देखिए उसका channel और फॉलो करें, like करें, share करें, comment करें, suscribe करें। Thank you so much.